तो आज ही हम करने वाले हैं कर टेंद We Esraineक ने एक तो मैंने आपको लास्टेड दिए बताया था लस्क्रास्ब्रास्त निए के लाइन की है बना सकते हो तो वाला इफेक्ट नहीं आ अब मैं क्या एप्टरेंगा वह और यहां पर एक प्लेन लेता हूं जिसको मैं करें में करूंगा करें बनाऊंगा तो सेग्मेंट भी जाता चाहिए सेग्मेंट मैंने इंक्रीज कर चाहिए अब मेरा सामने की तरह अगर मैं देखो प्रस्पेक्टिव में तो इस तरीके से मैंने करटन ले लिया आब इस पर करूंगा कैसे अगर मैं इसको कलोफ बनादेता हूं और यह तो नीचे विर जाएगा तो सबसे पहले तो मेरे को इसक टोफ यू पे जाके इस box को इसके center में करती है इस तरीके से मानू हम जिस चीज की उपर इसे hang करना जाता हूं और अब मैं चाहता हूं कि जब मैं इसे cloth बनाऊं तो यह इससे hang हो जाए तो मुझे कुछना कुछ करके कि इस plane को इससे tight करना पड़े तो उसके लिए क्या करूंगा मैं प्लेंग को select करता हूं और fat ड़ीन लगा examining क्लोोथ बनाने के बाद मेरे पास यहां पर अě्रोप ऋप्शन实 करोंगे तो यहां पर कॉप्शनीट गृूप ब क्लिक करने के बाद आप टिया जो उपर वाली यह वर्टेक्स है ऐसे शो जाएंगी इन सब वर्टेक्स को स्लेक्ट कर लो इवन आप दो लाइन को भी स्लेक्ट कर सकते हो ठीक है और इसको करके आप कर दो एक ग्रूप नाम कुछ भी दे सकते हो मालब टॉप या कुछ भी अच्छा एंड ओके तो आपके यहां पर टॉप का एक अनसाइंड गूरूप हो गया अनसाइंड का मतलब कि सिर्फ गूरूप किया है कि आपने कुछ कमांड नहीं डाली अभी तक इस पर मैंने इतने यहां पर ऑप्शन आ गया अब यह इसके साथ अटाइच है अब आपका काम करता है होगे इतना ही अब करना क्या है क्लोथ के प्रोपर औब्जेक्ट प्रोपरिटी पर जाओ और इस प्लेन को बना दो क्लोथ अब परदे के लिए आप कोई भी बना सकते मानलों में सेटीन अब मुझे क्या करना है अब मैं कर दूंगा सिमुलेट लोकल जैसे सिमुलेट लोकल करूंगा यह पर्दे की तरह रियक्ट करेगा और देखो ऐसे आगया अब मैं क्या करूंगा इस बॉक्स पर क्लिक करूंगा सिमुलेट लोकल चल रहा है इस बॉक्स को मैं स्केल वो उसकी तरीक्य से ही परदा बंता चला जाए है कि मैं इसको कम ऐसे स्केल कर रहा हूं और वो नोड से टाइड है वहाँ पर उसके एकोर्डिंग वह आपका क्लोथ भी सी तरीके से रियक्ट करता है अब तो आ रहा है रियल इफेक्ट समझेरो जब आपको लगे कि अब आपका आगया इफेक्ट तो अब आप इस पे क्लिक करो और सिमिलेट लोकल को ओफ कर दो तो आपका इस तरीके से एफेक्ट आ जाएगा अब आप इसके उपर और इसकी फिनिशिंग के लिए इसको स्लेक स्मूध का तो वनी टाइम लगाओ बस बहुत है अब देख्वा आगया स्मूध आपका अब आप इसे कहीं पर यूज कर सकते हो कोपी कर सकते हैं समझ गए ठीक है चला अब यह तो हो गया यह चीज़ अब मैं चाहता हूं कि जो कर्टेन में लगाओ उपर से तो ऐसे नीच इस टाइब से आजए तो इसको कैसे करें इस टाइब से आपको परदा लगाने हैं और इसमें भी वह उपर से चोटा नहीं हुआ है उपर से बढ़ा है नीचे से इसे घुमा के बढ़ा ऐसे तो इसके लिए मालों मैंने डिलीट किया इसे दुबारा फ्रंट पे गया मैंने क्या किया इसको स्लेक्ट किया क्लोथ मोडिफायर लगाया प्लेन की उपर और क्लोथ लगाके ग्रूप पे क्लिक किया इतने पोर्शन को स्लेक्ट किया उपर वाले को इसको क्या अगर दिया में एक ग्रूप ओके और नोड पे क्लिक करके मैंने इस बॉक्स के साथ न reflect करेंगे नीचे की तरफ ददेता हो और और नॉर्मल कोपी कुब करने के बाद अब मैं दुबारा से इस पे क्लिक करता हो ग्रूप पे क्लिक करता हूँ औस अब चाहां देता हूं यह वाले अब यह स्टक हो गया उसके साथ और यह सब्सक्क्र उसके साथ को यहांपcciónम करोगे तो तोनों के साथ टक है अब मैं ऊपर वाले को नहीं छेड़ूंगा मैं नीचे वाले को छेड़ता हूँ इसको मैं कम करूँगा समझ रहो यह आपको करना है ऐसे आप कर सकते हो इसको डबलू प्रेस करो मैं इसको इधर की तरफ मुझ यह इसकी साथ-साथ रन करेगा कि इसको ऊपर कर सकते हो इसको आप स्लेक्ट कर सकते हो हलका सा इसके अंदर भी वह करूँ दैशकते हो और जो चीज जो उस इसके साथ खिलना यह बॉक्स से सब चीज हो रही है फिल्कुल बिल्कुल इसको लॉजिक नहीं है बनाने का कोई लॉजिक हो नहीं है सिर्फ अटैच है ऐसा कुछ नहीं कि कुछ मैं जादू कर रहा हूं इस पर यह कि यह होने के बाद आप इस से लेक्ट करो डिलीट कर दो इस तरीके से बिल्कुल स्मूथ में आपको इस तरीके से आएगा अच्छा और इसको कोपी कर दिया इंस्टेंस कर दिया और यह इस तरीके से बना दिया लेले इस तरीके से विल्कुल में आप इस तरीके साभा तर बैसके वह प्रोपर्टी चेंज़ कर सकते यह थितना करने के बाद आप इसको राइट क्लिक करोगर एडिटे पल पॉली करता हूँ इतना करने के पाद ताकि अब फर्दर अब कुछ नहीं कर सकते हैं इसके साथ आप कुछ भी कर सकते हो अब परदा बनाना है उपर नीचे जैसे भी आपको करना कर दें में आपको सारे वर्टें समझ आपकर हो इस तरीके से बने हैं इसी कि ठीक है अब करके उसके सिलेंडर डालाए तरह स्वेए रहे बिल्कुल बिल्कुल होल करके स्लेंडर ला दो हांपर